तो आज हम देखने वाले हैं Desirable Program Characteristics. अब ये एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछा जाता है और क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए एक प्रोग्राम के, ऐसा प्रोग्रामर आपको ये पता रहना चाहिए। तो सबसे पहला फर्स्ट पॉइंट आता है clarity. The program should be written very clearly. मतलब आप जो भी प्रोग्राम लिख लो उसको एकदम क्लियरली लिखना चाहिए ताकि ना मतलब थर्ड पर्सन उसको रीड कर पाए तो समझ पाए कि ये कोडिंग क्लियरली, मतलब हैंडराइटिंग वाइज नहीं बता रहा हूँ, आपका जो कोड है वो क्लियर होना चाहिए, उसमें ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। मतलब आपने Indentation करना चाहिए, ब्रैकेट्स को प्रॉपर देना चाहिए। एक प्रोग्राम के अंदर प्रोग्राम जब होता है तो वैसे स्पेस देके ब्रैकेट्स देने चाहिए। सेकंड पॉइंट आता है accuracy. The calculation should be accurate. आप मतलब जो भी करोगे ना कैलकुलेशन आपके प्रोग्राम में या जो भी लॉजिक होगा वो एक्यूरेट होना चाहिए, उसमें मिस्टेक्स नहीं होने चाहिए। अगर मिस्टेक्स है तो कभी ना कभी आगे जाके आपको तकलीफ देने वाले, तो it should be very accurate. उसके बाद आता है simplicity. The program should be very simple. मतलब ऐसे ना हो कि आपने ना प्रोग्राम को काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर दिया, if else के अंदर if else के अंदर if else के अंदर स्विच केस के अंदर वापस if else, ऐसे अलग अलग बड़ा बड़ा बड़ा, मतलब ऐसा करने का कोई ज़रूरत नहीं। आप प्रोग्राम को जितना सिंपल रखेंगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए, और आने वाले टाइम में कोई थर्ड पर्सन भी अगर उसको रीड करना चाहेगा, उसके आगे करना पाएगा तो उसको ईजी जाएगा। तो program should be very simple. उसके बाद में efficiency, efficient execution speed and efficient utilization are important ingredients of efficiency. मतलब आपने कोड लिखा है, वो कोड एफिशिएंटली रन होगा या हम कैसे कहेंगे जब यहाँ पे उसका जो स्पीड है वो फास्ट। देखो आप मान के चलिए मैंने एक कोड लिखा है जो 10 लाइन का है और वो आउटपुट ला के दे रहा है, और वही सेम आउटपुट लाने के लिए मैंने और एक कोड लिखा है जो 100 लाइन का है। तो बताइए कौन सा प्रोग्राम ज़्यादा जल्दी एफिशिएंटली ला के देगा आउटपुट? डेफिनेटली 10 लाइन का जो कोड है वो मुझे फटाफट आउटपुट ला के देगा। मतलब मैं आपको सिर्फ यही बताना चाह रहा हूँ कि जो कोड होगा उसको आप जितना कम लिखेंगे, एफिशिएंटली लिखेंगे, उतना आउटपुट उसका एफिशिएंट होगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है उसका modularity. Breaking down of program into small small modules in order to increase the clarity and accuracy of the program is known as modularity. कभी कभी क्या होता है ना कि हमको जैसे एक बड़ा प्रॉब्लम है उसको हम सॉल्व नहीं कर पाते, वो बड़े प्रॉब्लम को हम लोग खत्म नहीं कर पाते, तो उसको हम लोग छोटे छोटे पार्ट में खत्म करते, छोटे छोटे पार्ट में तोड़ के यूज करते। तो हमारा programming भी हम छोटे छोटे मॉड्यूल्स में उसको तोड़ के जब करेंगे तो हमारा जो प्रोग्राम है उसमें हम बोल सकते हैं कि भाई इसमें मॉड्यूलरिटी है। तो प्रोग्राम में मॉड्यूलरिटी होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आता है लास्ट पॉइंट हमारा generality. The program should be general within reasonable limits. अब कैसा होता है ना कि हमको programming जो करना है वो इस तरीके से करना है। देखो आप प्रोग्रामर हो, आप सॉफ्टवेयर बना रहे हो, आप एक कंपनी में हमेशा जिंदगी भर के लिए नहीं रहोगे। तो ऐसा हो सकता है कि आप सॉफ्टवेयर बनाते बनाते बीच में कोई दूसरे कंपनी में चले गए, तो आपके बदले में जो बंदा आएगा वो ये कोड को समझ पाए, इसको अच्छे से कर पाए, तो आपका प्रोग्राम ये थोड़ा सा जनरलिटी होना चाहिए उसके अंदर, ताकि उसको बाकी लोग भी समझ पाए। सो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है, Desirable Characteristics जो एक प्रोग्राम के होने चाहिए, और आपको programming करते हुए ये चीज़ जरूर ध्यान रखनी चाहिए। So this is all about today's video. Thank you very much for watching this video.